अखिल भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्षा अलका लांबा द्वारा आज पत्र परिषद का आयोजन किया गया था। महिला अत्याचार पर अलका लांबा ने पत्रकारों से संवाद साधा। आयोजित पत्र परिषद में अलका लांबा द्वारा महाराष्ट्र में महिलाओं पर लगातार हो रहे अत्याचार, महँगाई, बेरोजगारी और किसानों की समस्या के समाधान को लेकर संवाद साधते हुए बताया गया कि महिला अत्याचार रोकने के लिए कांग्रेस की ओर से एक समिति का गठन किया जाएगा और ये ग्रामीण लेवल पर भी इस समिति का गठन होगा ताकि अत्याचार के मामलों पर रोक लगाई जाए। बदलापुर कोलकाता की घटना को लेकर कड़े शब्दों में निंदा की है और सरकार पर तीखे शब्दों में टिप्पणी भी की है।
सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस देश की महिला राष्ट्रपति ये कहें कि वो भयभीत हैं, तो मैं उन राष्ट्रपति जी से कहना चाहूंगी कि आप फिर बताइए इस देश की आधी आबादी की हालत क्या होगी जिसकी राष्ट्रपति भयभीत है, वहां क्या है मामला। बंगाल का है राष्ट्रपति जी, आप बोली इसके लिए आपका धन्यवाद, लेकिन आप अगर मणिपुर पे भी बोली होती, जहां पर पुलिस थाने से महिलाओं को घसीटकर बाहर लाकर नग्न करके आदिवासी बेटियों का सामूहिक बलात्कार हुआ, वो दिल्ली के जंतर मंतर पर आई, पर आपने उन्हें मिलने का समय नहीं दिया। वहां की गवर्नर ने, महिला गवर्नर जो तब की थी, वो आपसे समय मांगती रही राष्ट्रपति जी मणिपुर के हालात बताने के लिए कि बलात्कार और घटनाएं हो रही हैं, आपने उन्हें समय नहीं दिया। आपने अपनी उप राज्यपाल को वहां से हटा दिया, लेकिन मुख्यमंत्री आज तक नहीं हटाए गए। महामहिम राष्ट्रपति जी, आप विनेश फोगाट और साक्षी मलिक अपने पदक लेकर आपके दहलीज तक आई कि नहीं आई? आपसे समय मांगा, आपने उन बेटियों को समय नहीं दिया। हम उम्मीद कर रहे थे राष्ट्रपति जी आप विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और इन बेटियां जो आपसे मिलना चाहती हैं अपने राज राष्ट्रपति भवन में बुलाएंगी, गले लगाएंगी, पदक उनके गले में डालकर विश्वास दिलाएंगी कि वो भाजपा का जितना मर्जी बड़ा नेता है, सांसद पूर्व ब्रजभूषण शरण और कुलदीप सिंह सेंगर, ये सब न्याय मिलेगा, लेकिन आप उसमें भी चूक गए। आज आपने बोली है, देर आई है, दुरुस्त आई है, हम यही कहेंगे, लेकिन देश में पच्चीस ढाई लाख नाबालिग बेटियों के महाराष्ट्र के थाने के बदलापुर में भाजपा नेता के स्कूल में तीन साल की नर्सरी में पढ़ने वाली बच्चियों के साथ गलत काम हुआ है। बदलापुर में भी आंदोलन हो रहा था, आप तब भी चुप रही महामहिम जी, लेकिन अब भी देरी नहीं है। केंद्र की सरकार को कहिए देश भर में बलात्कारियों को बचाने का काम अब बंद कर दें, क्योंकि सच ये है बेटियों को न्याय इसलिए नहीं मिल रहा राष्ट्रपति जी क्योंकि बलात्कारियों को सत्ता का संरक्षण मिला हुआ है, बलात्कारी की सत्ता में भागीदारी है, इसलिए नहीं हो रहा। राष्ट्रपति जी, मैं महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं, अट्ठाईस राज्यों के दौरे करके पीड़िताओं को मिलकर आई हूं। मैंने भी राष्ट्रपति जी आपसे बार-बार मिलने का समय मांगा और आपने मुझे अभी तक पिछले छह महीने से समय नहीं दिया है ताकि मैं आपको देश की सच्चाई और हालात बता सकूं और आपसे कहें, लेकिन आपने स्वीकारा कि आप भयभीत हैं इस सरकार में जिसने बेटी बचाओ का नारा दिया, तो देश की बेटियों का क्या हाल होगा या देश।
देखिए, हमारी नारी न्याय कमेटियों का गठन महाराष्ट्र की से हम शुरुआत कर चुके हैं। महाराष्ट्र की हमारी हर तालुका, जिला और गांव से बहनें आज आ गई हैं। nagpur में आज 29 अगस्त को नारी न्याय आंदोलन से आगाज हो रहा है। मैं आपके माध्यम से भी हर पीड़ित परिवार, हर बेटी को बताना चाहती हूँ, अब आपको न्याय का हक मिलने से कोई नहीं रोक सकता। हमारी कमेटियां इतनी सशक्त हैं कि उसमें महिला वकील होगी, उसमें महिला डॉक्टर होगी, उसमें एनजीओ से काउंसलर होंगी कि बच्चियों के साथ अपराध हुआ तो उन्हें काउंसलिंग देने की सख्त ज़रूरत है, ताकि वो डर और सहमी हुई हैं जो उनके साथ हुआ उससे हम उन्हें बाहर निकाल कर इस लड़ाई को हम आगे ले पाएँ। उन्हें आर्थिक मदद चाहिए, उन्हें कानूनी मदद चाहिए, कानूनी सलाह चाहिए, वकील चाहिए, काउंसलिंग चाहिए। ये हमारी जो नारी न्याय कमेटियों का गठन हो रहा है वो अब जितने मामले महाराष्ट्र में हैं उसको न्याय का काम हम लोग करेंगे। और देश के सामने, देश की सरकारों के सामने ये नारी न्याय कमेटियां, जिसका सुझाव हमें श्री राहुल गांधी जी ने दिया है, नारी न्याय आंदोलन, नारी न्याय हमारी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के माध्यम से, इसका सबसे पहला पड़ाव हमारा महाराष्ट्र में। देखिए, अपराधियों की हिम्मत क्यों नहीं होगी जब आप हरियाणा में पैरोल पर बार-बार एक बाबा को जो बलात्कार हत्या का दोषी है ना, अदालत ने उसको पैरोल पर छोड़ेंगे, क्यों हिम्मत नहीं होगी जब आप गुजरात में 11 सामूहिक बलात्कारियों को रिहा करके लड्डू खिला के हार डालेंगे? हिम्मत अपराधियों की बढ़ेगी। धन्यवाद सुप्रीम कोर्ट का कि आपने उन्हें वापस जेल में ठू-, ठूसा, गुजरात के जो 11 थे। हिम्मत क्यों नहीं बढ़ेगी कि जब देश की बेटियां न्याय मांगती हैं, साक्षी मलिक, विनेश फोगाट, लेकिन भाजपा का सांसद है बृजभूषण शरण, तब एफआईआर नहीं करती दिल्ली पुलिस, वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट की फटकार होती है। तो अपराधियों को पता लग गया कि ये जो सरकार है भाजपा की डबल इंजन की सरकार, ये बेटियों को नहीं अपराधियों को बचाने का काम करती है, हमें भी बचाएगी, जैसे बदलापुर हर जगह बता-, बचाने की कोशिश चल रही है। तो हिम्मत बढ़ेगी, हिम्मत बढ़ेगी, इसलिए अपराध बढ़ रहा है, यही एक कारण है। और भाजपा के नेताओं के नाम, चाहे महाराष्ट्र के पार्षद हो, सोलापुर का इनका अध्यक्ष रहा हो, जहां पर भी नाम लेकर जा रही, कुलदीप सिंह सेंगर, ब्रजभूषण, संदीप सिंह, आपके प्रज्वल रेवन्ना, है ना, भाजपा के नेताओं के लिए किसने इनके लिए मास रेपिस्ट था ना प्रज्वल रेवन्ना, प्रधानमंत्री जी हाथ खड़ा कर करके उसके लिए वोट मांगे आपने, हराया वहां की जनता ने, धन्यवाद करते हैं। बृजभूषण शरण की टिकट आप देने से जो है आपको डर गए, ये डर आपको आपके बीच में हमने डाला है। और अब आप देखिए कि महाराष्ट्र की इस लड़ाई को आधी आबादी, आधी आबादी लड़ेगी। और ये तो वो महाराष्ट्र है जीजाबाई ने छत्रपति शिवाजी को जन्म दिया और वो जिस तरीके से लड़े, आज दुख की बात है, मैं वही देख रही थी कि इन लोगों को ताकत जो है उनसे मिलती है, और आज उन्हीं की एक मूर्ति जो प्रधानमंत्री जी आपने मात्र कुछ महीने पहले दिसंबर माह में लगाई थी, और वो इस तरह से हवा के झोंकों में जो है ध्वस्त हो जाती है, और पूरे महाराष्ट्र में इसको लेकर गुस्सा है। लेकिन आप देखिए जो उन्नीस सौ, अ, नाइनटीन फिफ्टी।
सेवन में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा लगाई गई छत्रपति शिवाजी की मूर्ति थी, वो आज भी वहीं खड़ी है। 1930 गंग-, बाल गंगाधर तिलक जी की मूर्ति समुद्र के बीच में लगाई गई, कितने तूफान, लहरें आई, सब कुछ आई, लेकिन टस से मस नहीं हुई। तो भ्रष्टाचार में छत्रपति शिवाजी की मूर्ति को छोड़ देते, खोखली थी वो मूर्ति, और आप जिसके ल-, अ, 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 अनावरण करके वाहवाही लूट कर अपने आप को सबसे बड़ा उनका फॉलोवर बता रहे थे। माफी मांगनी चाहिए प्रधानमंत्री जी आपको महाराष्ट्र के लोगों।
साथ ही अलका लांबा ने कहा कि राहुल गांधी की संकल्पना के मुताबिक लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं की तैंतीस फीसदी आरक्षण लागू करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को राजनीति में मौका मिल सके। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.